सब्सक्राइब करिए टोटल इंटर्टेन्मेंट हिंदी चैनल कर और बेल की आइकन पर दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टोटल इंटर्टेन्मेंट हिंदी में दोस्तों आज की वीडियो जो हमारी बहुत ही खास रेस्पी है यह चावल के आठे का फारा मैं आपको बनाना बताऊंगे देखिए कितना अच्छा लग रहा है कैसे बनता है मैं आईए मैं आपको इस्टिब बताता हूं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि 200 ग्राम हमन ने मिकसी में इसे मिक्स कर लिया है और अच्छे तरके से पीस लिया है यह है बाना पाने बानी जयरोते जो पानी से पूरा पीस लेंगे और यहाद रिखिए बिलकुल मेदा के तरह पेस्ट नहीं बनाएंगे थोड़ा सा यह दर्बारा राता मतलब खुद्रवा टाईप क ऐसा होना चाहिए यह देखिए उर्थी है इसको भी हमने इसमें डाल दिया आई इसमें लेसन हम डाल देंगे यह लेसन है जो हमने लेसन अभी आपको दिखाता है इसको भी हम मिक्सी में डाल के पीस लिए है यह है जीरा और यह है मिर्च यह सभी इसमें डाल देंगे हम ठीक नोटाज सा जो पांच रुपे काता है kita M अदी जो सवाल्स कार स्वार और इसमें से आप को याद के जैसे आप मिक्स कर रहे है ना इसमें को पानी डालने की जरूत नहीं यह बिल्कुल ठीला होता ही है और इसको तरीके से पूरा प्रफर तरह कर दीजिए। यह देखिए आप मिला देँगे यह जिसमें ज्यादा पानियों डलने जैसे आप मिलाते जाएंगे हलका पाणि छोड़ता यह चावल का और taraf पुरा ची तरह के से मिक्स होगे, अब हम चावल के आठे को जैसे हम आठा गोथेते हैं, इस तरीके से हम आठा गोथे लेंगे, लेकिन याद रखें, ये फारा जब हम बनाएंगे, चावल के आठे को टाइट थोड़ा गोथेंगे, धीला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल टा लोई बना करके इसके गोल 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 ऐसे घुमाएंगे, पुरा गहरा तरीके से, इसे लब ऐसे कर देंगे, देखें, ये एक छोटी से टिकरी या लिट्टी के तरह हो गई, अब जो थोड़ा सा आठा लगा लेंगे, दोनों तरब आठा लगाने से होता क्या है, कि ये पस स्टार्टिक में मैंने आपको बना हुआ फारा दिखाया था, ऐसे इसका मूँ बंद कर दिए ताकि ये खूल के नहीं आए, ये देखा आपने, हमने इस तरीके से दबा दिया है, और इसमें थोड़ा सा ऊपर से भी दाव देंगे, ताकि इसका मूँ बिलकुल न खूले, ऐसे कर देने से क्या होता है, कि इसका मूँ थोड़ा सा मोटा हो जाता, खुलता नहीं है उसमें, ये देखिए, बन गया है, देखने हम कितना अच्छा लग रहा, आप एक बार और देख रही है, इधर से भी, अब इस तरीके समय आपको एक दो और बना के दिखा देता हू अब मैं बताओंगा आपको इसको पकाना कैसे है, सबसे पहले हमने एक टप ले लिया, आप चाहतो कडाही भी ले सकते हैं, और सबसे अच्छी बात यह है, कि अगर आपको पकाना कैसे है, पास मोमोस वाला बरतन तो वह भी अच्छी बात है, यह देखिए, इसको पानी में सीजाना हमें है, हमने एक ले लिया है, टप, टप में डाल दिया है, पानी में थोड़ा सा पत्ते बगर डाल दिया है, ताकि यह ऊपर तैरता रहेगा, और उसमें डाल देंगे एक टेबल में इसपून तेल, यह देखिए, थोड़ा सा पत्ते का कणर चेंड पानी पूरा उबलने लगएगा, तब उसके बात डालते ही, तेल डाला था, तेल में दिख रहा है आपको, अब इसके उपर ही रहेगा, पत्ते के उपर ही रहेगा पानी में ज्यादा नीचे नहीं जाएगा और यह भाप की पाणी का जो भाप होता है उसके वज़ए से छीजिता है कि आप उसमें सब डालेंगे हम जितना आज सके जितना आपको बड़ा बरतन ही डाली ज्यादा नहीं डालिए और डालागे उसको धांक दीजे पूरा दबा करके उसके भाप निकलेना यह भाप से पक करके देखिए कितना बढ़ियां हो गया ऐसा हो जाता है पकने के बाद देखिए थोड़ा सा नजदिक से मैं आपको दिखा रहा हूं यह देखिए पकने के बाद ऐसे हो करें आप उसे तवे बैभी फ्राई कर सकतें ऐसे पीस-पीस आप काठ कटिजिए यह देखिए हमें इस तरह कि ने दो आपको दिखा देता हूं यह पीस-पीस हमने काठ है हुआ पर कंगे गर्म आप गर्म करने के बाद इसको कर देंगे घल कि यह देखिए ऐस Apostle कर देंगे तेल में डाल ज़ें और याद रखें कि इसको ज्ञादा फ्राइ में ने करें ज्ञादा त्यलके मतल़ उसको जलाएंगे नहीं बहुत हालका करके फॉटा सा अंजी स कर और तेल मंदर बिल्कुल जब खुलने लगे ताविसको Anders को डाला यह नहीं कि अंदर कि से पकाना अंदर तक किस के पकाना ने बस उपर का ही थोड़ा सां टेस्सका चेंज होना चाहिए ये तेल में fry होने के बाद थोड़ा से इसका टेस्ट और ही अच्छा हो जाता है अगर आपको तेल में fry करना अच्छा नहीं लगता है बिना तेल वारा खाना चाहरे हैं तो आप ऐसे भी खा सकते हैं जो कि बहुत बढ़िया लगेगा देखें तेल में से fry करेंगे हलका ही फ्राइगे मैंने आपको नजदिक से जूम करके दिखाया बहुत हलका फ्राइगे ज्यादा डिप फ्राइग नहीं करेंगे तो दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो कैसे लगे देखें फ्राइग होने के बाद ऐसा दिखता है वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेर जरूर करिएगा और चैनल को आपने अभी तक सस्क्राइब नहीं किए तो प्लीज हमारी चैनल को सस्क्राइब करिए और बेल के आइकन पर जरूर दुबाईए ताके लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके